हेलो बच्चों, वेलकम बैक। तो बच्चों, एज प्रॉमिस्ड कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज में हम एक practice session लेके आएंगे जहां पे हम काफ़ी सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो उससे क्या होगा कि आपको एक आइडिया लग जाएगा कि ट्रिग्नोमेट्री के जितने भी कॉन्सेप्ट्स हमने पढ़े हैं उसको apply question solving, problem solving में किस तरीके से करते हैं और किस तरीके से चीज़ों को जो हमने फॉर्मूले पढ़े हैं, जो हमने theory पढ़ी है, उसको अप्लाई करके फाइनल आंसर तक हमें किस तरीके से पहुंचना है। तो इस practice session में पूरा फोकस उन्हीं concepts के एप्लीकेशन पे होगा और अगर आपने ये सही से पूरा सेक्शन देख लिया तो आपको ट्रिग्नोमेट्री के जितने भी concepts अभी तक हमने पढ़े हैं उसको अप्लाई किस तरीके से करना है और फाइनली उससे आंसर किस तरीके से निकालना है, ये सारी चीजें हम लोग सीख लेंगे। ठीक है, तो आइए शुरुआत करते हैं। तो आइए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है कि if sin x plus sin square x is equal to one then the value of cos square x plus cos to the power four x. ठीक है, तो इसकी वैल्यू निकालनी है। अब देखिए जो इन्फॉर्मेशन हमें दिया हुआ है सबसे पहले हम उस पर ध्यान देते हैं। तो यहाँ पे क्लियरली आपको दिख रहा है कि ये जो एक्सप्रेशन हमें दिया हुआ है वो सिर्फ sin x में दिया हुआ है और हमें जो फाइनल आंसर निकालना है उसमें हमारे एक्सप्रेशंस किसमें हैं, कॉस में है। तो क्लियरली हमें साइन को किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, कॉस में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो आइए जो Relation दिया हुआ है हम वहां से शुरुआत करते हैं। तो Relation है हमारे पास sin x plus sin square x is equal to one, ठीक है, और हमें इसको किस में कन्वर्ट करना है, कॉस में। तो एक काम करते हैं, ये साइन स्क्वायर एक्स को आर एच एस में ले जाते हैं। तो यानी यहाँ, यहाँ से हमारे पास Relation हो जाएगा sin x is equal to one minus sine square x, ठीक है, और one minus sine square x हमारा क्या बन जाएगा, कॉस स्क्वायर एक्स, ठीक है। तो यानी यहां से हमारे पास Relation बन गया sine x is equal to cos square x. अब देखिए इस साइन को भी हमें कॉस में कन्वर्ट करना है, तो दोनों तरफ हमें क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर। तो आइए स्क्वायर कर देते हैं हम, इधर भी स्क्वायर और इधर भी स्क्वायर। तो यानी यहां से हमारे पास Relation बन जाएगा sine square x is equal to cos to the power four x. अब इस साइन स्क्वायर एक्स को हम one minus cos square x लिख सकते हैं, तो लिख लेते हैं। तो one minus cos square x is equal to cos to the power four x, ठीक है। इस कॉस स्क्वायर एक्स को उस तरफ ले जाइएगा तो हमारे पास Relation हो जाएगा, देखिए cos to the power four x plus cos square x is equal to one. और यही तो हमें वैल्यू निकालनी थी, यानी क्लियरली हमारा आंसर क्या हो जाएगा, वन, यानी यहां से हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास x is equal to y cos two pi by three is equal to z cos four pi by three. तो हमें वैल्यू निकालनी है x y plus y z plus z x की। तो सबसे पहले तो ये cos two pi by three और cos four pi by three, क्या इसकी वैल्यू हम निकाल सकते हैं? तो एक बार देख लेते हैं। तो cos two pi by three को ध्यान दीजिए हम लिख सकते हैं cos of pi minus pi by three, है ना, और cos of pi minus theta minus cos theta हो जाता है, यानी ये बन जाएगा minus cos pi by three, और हमें पता है कॉस पाई बाई थ्री की वैल्यू हाफ होती है, तो ये हो गया minus half. Similarly cos of four pi by three की वैल्यू, क्या हम cos of four pi by three को cos of pi plus pi by three लिख सकते हैं क्या? बिल्कुल लिख सकते हैं। और cos of pi plus theta क्या होता है? माइनस कॉस थीटा, तो ये बन गया minus cos pi by three, यानी इसकी भी वैल्यू हो गई माइनस हाफ। यानी ये जो Relation अब हमें दिया हुआ है, ये लिखा हुआ है x is equal to minus half y is equal to minus half z, ठीक है। यानी यहां से अगर हम y की वैल्यू x के टर्म्स में एक्सप्रेस करें तो y is equal to minus two x हो जाएगा, और z को भी अगर x के फॉर्म में एक्सप्रेस करें तो z is equal to भी माइनस टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो जो वैल्यू अब हमें निकालनी थी x y plus y z and plus z x, यहां पे y और z को भी हम x के फॉर्म में लिख देते हैं, तो x तो यहां रहने ही देते हैं, y के बदले में माइनस टू एक्स आ जाएगा, प्लस y के बदले में माइनस टू एक्स और z के बदले में भी माइनस टू एक्स है ना, और प्लस z के बदले में माइनस टू एक्स और यहाँ पे x रह गया, ठीक है। सिंप्लीफाई करें तो ये बन जाएगा माइनस टू एक्स स्क्वायर, ये बन जाएगा प्लस फोर एक्स स्क्वायर, और यहाँ भी बन गया आपके पास माइनस टू एक्स स्क्वायर, यानी सारे टर्म्स कैंसिल आउट होके हमारी वैल्यू क्या बन जाएगी, जीरो। यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है the value of sine 10 degree plus sine 20 degree plus sine 30 degree plus so on sine 60 degree. तो क्लियरली ये एक सीरीज ऑफ साइन है जिसमें एंगल्स हमारे 10 डिग्री, 20 डिग्री, 30 डिग्री एपी में है, और इस एपी का डिफरेंस कितना है, कॉमन डिफरेंस यानी कंसेक्यूटिव टर्म्स का डिफरेंस, तो वो 10 डिग्री है। तो अगर आपको फॉर्मूला याद हो तो हमने इसका डायरेक्ट फॉर्मूला पढ़ा था। अगर इस एक्सप्रेशन को फॉर द टाइमिंग में y बोल देता हूं तो आपको अगर फॉर्मूला याद हो तो फॉर्मूला होता था हमारा sine of first angle plus last angle divided by two. तो 10 डिग्री प्लस 360 डिग्री यानी ये हो गया 370 degree divided by 2, that is 185 degree, है ना, into sine of n times number of terms यहां पे कितने हैं, तो देखिए ये 1 into ten, two into ten, three into ten, thirty six into ten, तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं 36। तो ये क्या हो जाएगा n इंटू कॉमन डिफरेंस कितना था 10 डिग्री डिवाइडेड बाय 2, तो ये हो गया, और अपॉन ये हमारे पास हो जाएगा sine of common difference that is 10 और divided by 2 that is 5 degree. तो यहां से अगर आप देखो तो ये तो है हमारे पास साइन 185 डिग्री, है ना, लेकिन ये वाला जो टर्म हो रहा है वो बन जा रहा है साइन 180 डिग्री।
है ना, और divided by sine five degree. लेकिन हमें पता है कि साइन 180 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, जीरो, यानी ये पूरा एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, जीरो। इसको मैं इस तरफ लिख लेता हूं, that is equal to zero. So this will be our answer. तो इस केस में हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। आप चाहें तो याद करिए जो प्रोसेस हमने पढ़ा था उस प्रोसेस से भी कर सकते हैं, ठीक है। प्रोसेस हमारा क्या था, इसको मैं मेथड टू लिख देता हूं। हम क्या करेंगे, इसको जो कॉमन डिफरेंस आया है उसका हाफ कर लेंगे पहले, तो वो फाइव डिग्री हो गया, और one by two sine five degree से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देंगे पूरे एक्सप्रेशन को, तो one by two sine five degree, और यहां पे आपका बन जाएगा two sine ten degree into sine five degree, है ना, plus two sine twenty degree into sine five degree and plus so on. चलते चलते ये क्या बन जाएगा, टू साइन थ्री सिक्सटी डिग्री, है ना, और इंटू साइन फाइव डिग्री। अब two sine A sine B, ये फॉर्मूला हमें पता है, तो ये बन जाएगा half of sine five degree, one by two sine five degree, two sine A sine B क्या होता है, cos of A minus B minus cos of A plus B. तो cos of A minus B हमारा यहाँ पे cos five degree minus cos of A plus B cos fifteen degree, फिर ये बन जाएगा आपका cos fifteen degree minus cos twenty five degree and plus so on. आखिरी टर्म देखिएगा तो ये बन जाएगा cos of 360 minus five degree, that is 355 degree and minus cos of 365 degree, ठीक है। अब यहां से देखिए, ये इसका सेकंड टर्म इसके फर्स्ट टर्म से कैंसिल, इसका सेकंड टर्म अगले वाले के फर्स्ट टर्म से कैंसिल, उसी तरीके से सेकंड लास्ट टर्म का सेकंड टर्म और फर्स्ट, लास्ट टर्म का फर्स्ट टर्म कैंसिल आउट हो जाएगा। तो ये बन गया cos of 5 degree minus cos of 365 degree, और 365 डिग्री को हम 360 प्लस 5 डिग्री लिख सकते हैं। तो आइडियली देखिए तो 365 डिग्री तो 5 डिग्री के बराबर ही हो गया। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे 365 डिग्री को मेजर करने के लिए हम क्या करेंगे, एक पूरा सर्कल घूमेंगे तो ये 360 डिग्री और इधर 5 डिग्री एक्स्ट्रा आएंगे, तो ये अल्टीमेटली तो ये 5 डिग्री ही हुआ, है ना। तो यानी ये भी कॉस 5 डिग्री ही लिखा हुआ है, तो ये टर्म और ये टर्म भी कैंसिल हो गया, यानी सारे ही टर्म कैंसिल हो गए और हमारा आंसर क्या आ जाना चाहिए था, जीरो। तो अगर आप डायरेक्ट फॉर्मूला याद रखें तो भी आपके लिए हेल्पफुल है, फॉर्मूला डायरेक्टली याद न रखें तो एटलीस्ट अगर प्रोसेस याद रखेंगे तो आपके लिए बेनिफिशियल हो जाएगा। इसको मैं थोड़ा इस तरफ कर देता हूं ताकि आपको देखने में आसानी हो, ठीक है। So let's keep it here, है ना। तो ये इस तरीके से सारे टर्म्स कैंसिल आउट हो जाएंगे और आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, if cos of alpha plus beta plus sin of alpha minus beta is equal to zero, तो 2010 tan beta plus, और हमें ये भी दिया हुआ है कि 2010 tan beta plus 1 is equal to 0, तो आपको tan अल्फा की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। अब देखिए जो Relation दिया हुआ है उसको थोड़ा सा ध्यान से देखते हैं हम। तो यहां से हमारे पास Relation हो जाएगा, देखिए ध्यान से, इसको मैं इस तरफ ले जाऊं, ठीक है, तो ये बन जाएगा cos of alpha plus beta, है ना, is equal to minus sine of alpha minus beta, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, अब मैं क्या करता हूं, इसको एक्सपैंड कर देता हूं। तो एक्सपैंड करेंगे तो ये बन जाएगा cos alpha cos beta minus sine alpha sine beta, ठीक है। और इधर आपके पास हो जाएगा, सिंस एक माइनस साइन है तो इसको मैं माइनस साइन को पहले ही अकाउंट करके लिख लेता हूं, sine alpha cos beta and plus cos alpha sine beta. अब देखिए हमें टैन में टर्म्स चाहिए, तो हमें साइन नहीं चाहिए, तो एक काम करते हैं cos alpha into cos beta से डिवाइड कर देते हैं। तो जब डिवाइड करिएगा तो ये बन जाएगा वन। इधर आपके पास देखिए कॉस अल्फा कॉस बीटा से डिवाइड करिएगा तो ये बन जाएगा tan alpha into tan beta, ठीक है। और इधर आपके पास बना एक कॉस बीटा कट जाएगा तो इधर से आपके पास बन जाएगा माइनस टैन अल्फा और ये आपके पास बन जाएगा प्लस टैन बीटा, ठीक है। अब बाकी सारे टर्म को हम एलएचएस में लेके आते हैं। तो एक्सप्रेशन हमारे पास देखिए क्या बनता है, टैन अल्फा, ठीक है, और ये minus tan alpha tan beta को साथ में रख लेते हैं तो ये बन गया minus tan alpha tan beta, ठीक है। फिर एक प्लस वन रहेगा और minus tan beta is equal to zero, ठीक है। अब अगर इन दोनों टर्म से मैं टैन अल्फा कॉमन कर लूं, ठीक है, तो टैन अल्फा कॉमन कर लिया तो यहां पे बच गया हमारे पास वन माइनस टैन बीटा, ठीक है, और प्लस यहां भी देखिए ये वन माइनस टैन बीटा लिखा हुआ है, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो। तो क्लियरली आप देखिएगा तो ये फैक्टराइज हो जाएगा। फैक्टराइज कैसे होगा, tan alpha plus one into one minus tan beta में। अब देखिए जो इंफॉर्मेशन हमें दिया हुआ है, इस इंफॉर्मेशन से क्लियरली हमारे पास जो रिजल्ट आता है वो ये आता है कि टैन बीटा की जो वैल्यू होगी, ठीक है, यहां से अगर आप देखें तो टैन बीटा की जो वैल्यू होगी वो minus one upon two zero one zero होगी। तो क्लियरली टैन बीटा वन के बराबर नहीं है, यानी ये वाला टर्म जीरो नहीं हो सकता।
तो दो टर्म्स का प्रोडक्ट जीरो है, जिसमें से एक टर्म जीरो नहीं है, तो ऑब्वियसली दूसरे टर्म को क्या होना पड़ेगा, जीरो होना पड़ेगा। यानी यहां से अगर आप देखिए तो आपके पास tan alpha plus one is equal to zero आएगा, और यहां से हमारे पास tan अल्फा की जो वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, माइनस वन। यानी इस क्वेश्चन का आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सॉरी ऑप्शन बी, क्योंकि tan बीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, minus one. Alright, next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, if tan x plus tan y is equal to 25 and cot x plus cot y is equal to 30, तो आपको चाहिए tan of x plus y। देखिए मैथमेटिक्स में कोई भी प्रॉब्लम अगर हम सॉल्व करते हैं तो उसका एक प्रॉपर प्रोसेस होता है। याद करिए टेंथ क्लास में या टेंथ से पहले के क्लास में हम क्वेश्चन किस तरीके से सॉल्व करते थे कि हमारे पास जब भी क्वेश्चन दिया हुआ होता था हम सबसे पहले लिखते थे टू प्रूव, मतलब क्या प्रूव करना है, ठीक है। इसके बाद हम लिखते थे कि हमारे पास गिवन क्या है, ठीक है, और इसका ऑर्डर हम कभी-कभी चेंज भी कर लेते थे कि गिवन क्या है और फिर टू प्रूव क्या करना है। समझ में आई बात? तो यानी आपको ये क्लियर होना चाहिए कि आपको प्रूफ क्या करना है, यानी आंसर क्या निकालना है। फिर आपको देखना पड़ेगा कि क्वेश्चन में क्या इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, ठीक है। अब इन दोनों की हेल्प से हमें क्या करना है, फिर फाइनल प्रूफ या आंसर निकालने का प्रोसेस शुरू करना है। तो ये हमेशा याद रखिए, ये छोटी-छोटी बातें हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है प्रॉब्लम सॉल्विंग में, स्पेशली इन मैथमेटिक्स, ठीक है। तो यहां पे सबसे पहले हम देखते हैं कि हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, तो tan x plus y। तो चलिए इसको मैं for the time being y बोल देता हूं, और y हमें जो निकालना है वो है tan of x plus y, ठीक है। अगर मैं इसको एक्सपैंड करूं तो ये हो जाएगा tan x plus tan y upon one minus tan x tan y, ठीक है क्या। अब देखते हैं कि हमें क्वेश्चन में क्या-क्या इंफॉर्मेशन दिया हुआ है। तो हमें क्वेश्चन में ना tan x plus tan y की वैल्यू दी हुई है 25, ठीक है। तो यानी इसका आंसर निकालने के लिए हमें tan x into tan y की वैल्यू चाहिए होगी। तो बाकी जो इंफॉर्मेशन है उसकी हेल्प से हम लोग कोशिश करेंगे कि tan x into tan y की वैल्यू निकालें। तो देखिए हमारे पास दिया हुआ है cot x plus cot y is equal to thirty, तो cot को मैं वन अपॉन tan लिख लेता हूं, तो यानी यहां से हो जाएगा one upon tan x plus one upon tan y is equal to हो गया थर्टी। सिंप्लीफाई किया अगर हमने इसको तो ये बन जाएगा tan x plus tan y upon tan x into tan y।
ठीक है क्या, tan x into tan y, और इसकी वैल्यू 30 दी हुई है। अब क्वेश्चन में हमें tan x plus tan y की भी वैल्यू दी हुई है 25, तो इसकी वैल्यू यहाँ 25 अगर सब्सटीट्यूट कर देते हैं तो हमें tan x into tan y की वैल्यू निकल जाएगी। ठीक है, तो क्लियरली यहाँ से हम देख सकते हैं कि tan x into tan y इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 25 अपॉन 30। 25 अपॉन 30 कहने का मतलब कितना हो गया, 5 अपॉन 6। तो देखिए ये वैल्यू आ गई हमारे पास। अब हम वैल्यूज यहाँ सब्सटीट्यूट कर देते हैं, तो tan x plus tan y की वैल्यू हमें कितनी दी हुई थी क्वेश्चन में, 25, और ये बन जाएगा 1 माइनस फाइव अपॉन सिक्स। ठीक है, यानी डिनोमिनेटर में आपके पास 1 अपॉन सिक्स हो गया, तो आंसर आपका सीधे 25 इंटू सिक्स बन जाएगा, that is 150। So 150 will be your answer. तो यानी कौन सा ऑप्शन यहाँ से सही हो गया, ऑप्शन ए। ठीक है क्या, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, देखिए बीच-बीच में आप लोग क्या करिए, आइडियली आपको तो जब भी नया क्वेश्चन आए वहाँ पॉज कर देना चाहिए वीडियो, उसको पहले खुद से सॉल्व करना चाहिए। जब खुद से सॉल्व हो जाए तो फाइनली आप वीडियो फिर देख के और आंसर देखिए कि आपका आंसर पहले मैच हो रहा है कि नहीं। अगर नहीं मैच होता है तो फिर आप प्रोसेस जरूर देखिए, लेकिन अगर मैच भी होता है तो भी आप प्रोसेस देखिए, क्योंकि आपने जिस प्रोसेस से किया है क्या वो सबसे एफिशिएंट वे है क्वेश्चन सॉल्व करने का कि नहीं, वो आपको आ, मेरे प्रोसेस से पता चल जाएगा। ठीक है, तो आइए यहाँ पे हम बात करते हैं tan ऑफ अल्फा की वैल्यू दी हुई है, tan ऑफ बीटा की वैल्यू दी हुई है, तो हमें अल्फा प्लस बीटा निकालना है। एक बार हम tan ऑफ अल्फा को लिख के उसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो यहाँ से हमारे पास है tan अल्फा और ये लिखा हुआ है one plus two to the power minus x to the power minus one, यानी ये, ये लिखा हुआ है one upon one plus two to the power minus x कितना हो जाएगा, one upon two to the power x, यानी सिंप्लीफाई किया तो ये बन जाएगा two to the power x upon one plus two to the power x. ठीक है, सिमिलरली tan बीटा को भी लिखते हैं। tan बीटा हमारे पास दिया हुआ है वन अपॉन वन प्लस, है ना, और यहाँ ध्यान से देखिए two to the power x plus one क्या हो गया, two to the power x plus one को क्या हम two into two to the power x लिख सकते हैं, तो ये two into two to the power x हो जाएगा। तो यहाँ रख देते हैं ये two into two to the power x. अब हमें निकालना है अल्फा प्लस बीटा, तो एक काम करते हैं हम tan of alpha plus beta निकाल लेते हैं, वहाँ से जैसी वैल्यू आएगी उसके अकॉर्डिंग हम अल्फा प्लस बीटा भी निकाल लेंगे। तो tan of alpha plus beta कितना हो गया, ये हो जाएगा tan alpha plus tan beta ठीक है, upon one minus tan alpha tan beta, ठीक है क्या। अब वैल्यूज हम सब्सटीट्यूट कर देते हैं, tan अल्फा की भी वैल्यू पता है हमें और tan बीटा की भी वैल्यू पता है। तो tan अल्फा हो गया हमारा two to the power x upon one plus two to the power x और प्लस tan बीटा हो गया हमारे पास one upon one plus two into two to the power x, ठीक है, डिवाइडेड बाई, एक काम करते हैं ना, यहाँ two to the power x को लिखने में काफी स्पेस वगैरह जा रहा है और काफी टाइम भी जा रहा है, तो हम क्या करते हैं two to the power x को कुछ सब्सटीट्यूट कर लेते हैं। Let us say we say two to the power x is equal to t, है ना। तो ये देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, tan अल्फा की वैल्यू क्या हो जाएगी, t upon one plus t, है ना, और tan बीटा की वैल्यू देखिए क्या हो जाएगी, one upon one plus two t. बाद में हम सिंप्लीफाई करने के बाद टी के बदले में two to the power x रख देंगे, ठीक है क्या। तो यहाँ पे आ गया हमारे पास one minus t upon one plus t and into one upon one plus two t. Simplify कर लेते हैं, तो यहाँ न्यूमरेटर हो जाएगा आपके पास t into one plus two t, है ना, and plus one plus t, ठीक है क्या। और डिनोमिनेटर हमारे पास हो जाएगा, क्योंकि न्यूमरेटर में जो डिनोमिनेटर में one plus t into one plus two t है वो इधर के डिनोमिनेटर के डिनोमिनेटर से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यानी यहाँ पे बच जाएगा आपके पास one plus t into one plus two t and minus t, ठीक है। सिंप्लीफाई करते हैं तो ये बन गया आपके पास देखिए टू टी स्क्वायर और यहाँ से एक टी और यहाँ से एक टी, तो प्लस टू टी, ठीक है, और प्लस वन, ठीक है। डिनोमिनेटर में हमारे पास बनेगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, two t square plus three t and plus one और माइनस यहाँ से एक टी लिखा हुआ है। तो ये देखिए न्यूमरेटर भी हमारे पास क्या लिखा हुआ है, two t square plus two t plus one, और डिनोमिनेटर भी सिंप्लीफाई करने के बाद two t square plus two t plus one हो जाएगा, तो यानी ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन। यानी यहाँ से तो हमारे पास simple tan of alpha plus beta की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन। यानी कौन सा ऐसा एंगल होता है जिसके tan की वैल्यू वन होती है, तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, पाई बाई फोर। तो यानी यहाँ से हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है हमारे पास three sine alpha is equal to five sine beta, तो आपके पास tan of alpha plus beta by two upon tan of alpha minus beta by two की वैल्यू निकालनी है। देखिए अब इसमें थोड़ा सा मैं दिमाग लगा के काम करूँगा। कैसे, मैं क्या करता हूँ, इधर से साइन बीटा को इधर डिवाइड कर देता हूँ और थ्री को इधर डिवाइड कर देता हूँ, तो आपके पास जो एक्सप्रेशन आ जाएगा वो ये आ जाएगा sine alpha upon sine beta is equal to five upon three.
ठीक है, अब यहाँ से मैं लगा रहा हूँ कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो। आपको याद होगा ना कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो। कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो क्या कहता है कि अगर आपके पास, मैं इधर साइड में थोड़ा जल्दी से बता देता हूँ कि अगर आपके पास a upon b is equal to, इसको मैं दूसरे कलर से लिख देता हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो, तो अगर आपके पास एक रेशियो दिया हुआ है a upon b is equal to c upon d, तो कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो कहता है कि a plus b upon a minus b will be equal to c plus d upon c minus d। ठीक है, तो ये हम लगाने वाले हैं यहाँ पे, तो आइए लगाते हैं। तो ये बन जाएगा हमारे पास sine of alpha plus sine of beta upon sine of alpha minus sine of beta. और यहाँ पे क्या हो गया आपके पास five plus three upon five minus three. ठीक है क्या? अब देखिए sine C plus sine D formula हम लगा सकते हैं, तो ये बन जाएगा two sine C plus D by two, यानी यहाँ के केस में alpha plus beta by two into cos of C minus D by two, that is alpha minus beta by two. ठीक है, sine C minus sine D का फॉर्मूला क्या हो जाता है, ये बन जाता है two sine C minus D by two, that is alpha minus beta by two into cos C plus D by two, that is alpha plus beta by two. और इधर देखिए तो ये eight upon two that is four आ गया। अब देखिए इसको मैं टू और टू कैंसिल कर देता हूँ। अब ध्यान से देखिए sine of alpha plus beta by two upon cos of alpha plus beta by two क्या बन जाएगा, tan of alpha plus beta by two, यानी न्यूमरेटर में हमारे पास आ गया tan of alpha plus beta by two. और डिनोमिनेटर में देखिए क्या होगा, डिनोमिनेटर में ये sine of alpha minus beta by two upon cos of alpha minus beta by two मिलके क्या बन जाएगा, tan of alpha minus beta by two. ठीक है, और हमारा आंसर कितना आ गया फोर, और यही तो हमें निकालना था, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा और यहाँ से करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास cos of alpha is equal to two cos beta minus one upon one minus two minus cos beta. तो tan of alpha by two into cot of beta by two की वैल्यू निकालनी है। ठीक है, अब यहाँ से देखिए आपके पास रिजल्ट है कॉस ऑफ अल्फा, तो इसको भी एक काम करते हैं ना, इसको ऐसे लिखते हैं cos of alpha upon one. ठीक है क्या, और यहाँ फिर से कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगा देते हैं। ठीक है, तो यानी हाँ, यहाँ से हमारे पास रिजल्ट क्या हो जाएगा, cos alpha plus one upon cos alpha minus one. और इधर देखिए हमारे पास क्या होगा, न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर, तो two cos beta minus one plus two minus cos beta, तो ये क्या बन जाएगा, cos beta and plus one, ठीक है क्या। और इधर डिनोमिनेटर में क्या बन गया आपका, देखिए ध्यान से, अब दिस माइनस दिस करना है तो ये क्या बन जाएगा, three times common cos beta minus one, ठीक है क्या। कॉस अल्फा प्लस वन क्या हो जाएगा आपके पास, two cos square alpha by two, और cos of alpha minus one हो जाएगा आपके पास minus two sine square alpha by two, ठीक है। सिमिलरली यहां पे आपको, आपको मिल जाएगा two cos square beta by two, और यहां हो गया आपके पास minus three into two sine square beta by two, ठीक है। ये टू टू तो सारे कैंसिल हो गए, this two this two this two और दिस टू कैंसिल, ये माइनस माइनस भी कैंसिल हो गया। अब ध्यान से देखिए, ये sine square alpha by two upon cos square alpha by two, तो यानी ये बन जाएगा one upon tan square alpha by two, है ना। और यहां देखिए आपके पास क्या बन जाएगा, यहां बन जाएगा आपके पास one upon cot square alpha by two, या फिर आप इसको कॉट, क्योंकि कॉट चाहिए था cot of beta by two, तो इसको कॉट में ही रहने देते हैं, तो ये क्या बन जाएगा cot square beta by two upon three. तो इस टैन को इधर और इस थ्री को इधर, तो देखिए यही तो ऐसा कुछ रिजल्ट चाहिए था हमें, tan square alpha by two into cot square beta by two, इसकी वैल्यू आ गई है थ्री, और हमें इसका स्क्वायर रूट चाहिए, तो यानी फाइनल आंसर हमारे पास क्या बन जाएगा, फाइनल आंसर हमारे पास बन जाएगा tan of alpha by two into cot of beta by two, इसका आंसर हो गया हमारे पास रूट थ्री, ठीक है। माइनस रूट थ्री भी हो सकता था, लेकिन ऑप्शन हमारे पास सिर्फ रूट थ्री दिया हुआ है, क्योंकि स्क्वायर रूट निकाल रहे हैं ना, तो x square is equal to four के करस्पॉन्डिंग दो सोल्यूशन आता है, x is equal to two और x is equal to minus two, लेकिन यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हमारे पास रूट थ्री ही ऑप्शन है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। और वैसे भी हमारे पास अल्फा बीटा दोनों जीरो से पाई के बीच में दिए हुए हैं, तो अगर अल्फा बीटा जीरो से पाई के बीच में दिए हुए हैं तो अल्फा बाई टू जीरो से नाइंटी डिग्री यानी first quadrant, beta by two zero से नाइंटी डिग्री यानी वो भी फर्स्ट क्वाड्रेंट, तो दोनों ही पॉजिटिव होंगे, तो दोनों का प्रोडक्ट क्या होना चाहिए, रूट थ्री। अगर माइनस रूट थ्री भी ऑप्शन रहता तो इस कंडीशन की वजह से हमारा आंसर सिर्फ क्या रहता, root three, minus root three नहीं आता। तो हमेशा याद रखा कीजिए कि जब आंसर निकल जाए तो एक बार हम फिर से वेरीफाई कर लेंगे कि जो कंडीशंस दिए हुए हैं उसके अकॉर्डिंगली हमारा आंसर क्या बन रहा है, क्योंकि वही हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। तो यहां क्वेश्चन दिया हुआ है कि the value of cot x plus cot of 60 plus x plus cot of 120 degree plus x is equal to, ठीक है, देखिए करने के तो बहुत सारे तरीके इसके हो सकते हैं, लेकिन जो सबसे कन्वीनियंट वे मुझे दिख रहा है वो अगर मैं इसको y ले लूं, ठीक है, तो इस y को मैं लिखता हूं cot x प्लस, इसको मैं एक्सपैंड कर देता हूं cot of 60 plus x, तो cot a plus cot b कितना हो जाता है, cot a cot b, cot 60 degree कितना होता है वन अपॉन रूट थ्री, तो cot a cot b that is cot x minus one upon cot b plus cot a या cot a plus cot b, जो भी लिखना चाहें आप, तो ये हो जाएगा cot x plus one upon root three, ठीक है, प्लस यहां से क्या हो जाएगा cot of 120 degree, cot of 120 degree is minus one upon root three cot x minus one upon cot x minus one by one upon root three, ठीक है, तो ये बन जाएगा cot x minus one upon root three, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो ये देखिए ये क्या हो जाएगा हमारे पास cot x प्लस, ध्यान दीजिएगा डिनोमिनेटर में यहाँ पे cot x plus one by one by root three और यहाँ cot x minus one by root three, तो यानी कॉमन डिनोमिनेटर हमारे पास क्या हो गया, ध्यान से देखिए, ये बन जाएगा cot square x minus one by three, ठीक है। इधर सिंप्लीफाई करते हैं तो one upon root three cot x into cot x कितना बन जाएगा one upon root three cot square x, ठीक है क्या। फिर ये बन जाएगा one upon root three cot x minus one upon root three, तो ये बन जाएगा one by three cot x, तो minus one by three cot x, ठीक है। फिर minus one and into minus one by root three, तो ये बन जाएगा plus one by root three, है ना, और minus one into cot x एक और बन जाएगा आपके पास माइनस कॉट एक्स, ठीक है। इसको मैं इस तरफ ले लेता हूं, ठीक है। फिर इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो minus one upon root three cot x और इंटू कॉट एक्स, तो ये बन जाएगा minus one upon root three cot square x, ठीक है। फिर यहां हो गया minus one upon root three cot x plus one upon root three, तो ये one upon three cot x, ठीक है। और फिर यहां पे आप, आपके पास हो गया minus one into cot x, this is minus cot x, and then minus one upon one upon root three, that is minus one upon root three, ठीक है। अब देखिए कि यहां से बहुत सारे टर्म्स कटेंगे, कौन कौन से, ये minus one upon root three और यहाँ पे plus one upon root three cut गया। यहाँ से one upon root three cot square x और यहाँ से one upon root three cot square x cut गया। तो बाकी के टर्म्स हमारे पास बच गए। तो एक काम करते हैं ना कि यहाँ पे one by three, one by three और ये वन बाई थ्री दिख रहा है तो थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो थ्री से मल्टीप्लाई करिएगा तो ये cot x minus three cot x, ये भी cot x minus three cot x, तो मिलके माइनस एट कॉट एक्स ऊपर हो जाएगा। तो यहाँ पे कॉट एक्स था, बाकी अब अब मैं सिंप्लीफाई कर रहा हूँ, सिंपल जोड़ घटाओ, तो minus cot x eight cot x divided by यहाँ पे आपके पास बन जाएगा थ्री कॉट स्क्वायर एक्स, क्योंकि थ्री से नीचे भी तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, माइनस वन। अब सिंप्लीफाई करते हैं तो ये बन जाएगा three cot cube x minus, यहाँ पे एक minus cot x minus eight cot x, तो बन जाएगा minus nine cot x divided by यहाँ पे हमारे पास है three cot square x minus one. ऐसा कोई ऑप्शन हमें मिलता जुलता दिख रहा है क्या? तो कोई ऑप्शन ऐसा मिलता जुलता नहीं दिख रहा है, ठीक है। अगर मैं यहां से थ्री कॉमन कर लूं तो ये दिखेगा आपको cot cube x minus three cot x, तो ये कॉट थ्री थीटा के फॉर्म में हम कन्वर्ट कर सकते हैं। माइनस माइनस दोनों जगह से कॉमन कर लें, तो अगर माइनस कॉमन कर लें इधर से, माइनस थ्री ऊपर से कॉमन कर लेते हैं, माइनस यहां से नीचे कॉमन कर लेते हैं, तो ये दिख, दिखेगा आपको थ्री टाइम्स ऑफ ये three cot x minus cot cube x upon one minus three cot square x, ये कॉट थ्री एक्स का फॉर्मूला होता है, तो थ्री कॉट थ्री एक्स। ऐसा कोई ऑप्शन दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो यानी ये ऑप्शन तो गलत हो गया, ये भी ऑप्शन गलत हो गया, ये भी ऑप्शन गलत हो गया, तो बचा हमारे पास सिर्फ डी। तो वैसे तो हमने देख लिया कि डी हमारा आंसर सही होगा, लेकिन एक बार देख लेते हैं कि सही आंसर है कि नहीं। तो यहाँ पे हमें टैन के फॉर्म में दिया हुआ है, तो यानी इसको पूरा टैन में कन्वर्ट करना पड़ेगा, है ना। तो एक काम करते हैं, कॉट क्यूब एक्स दिया हुआ है ना, तो हम टैन क्यूब एक्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं, न्यूमरेटर में भी डिनोमिनेटर में भी। तो देखिए टैन क्यूब एक्स से मल्टीप्लाई करिएगा तो ये three cot cube x into tan cube x one बन जाएगा, तो माइनस थ्री यहाँ पे थ्री बन गया। यहाँ पे nine cot x into tan cube x, तो minus nine tan square x बन जाएगा, डिवाइडेड बाई डिनोमिनेटर देखिए ये three cot square x into tan cube x, तो बन जाएगा थ्री टेन एक्स, है ना, और यहां से माइनस टैन क्यूब एक्स। तो ये देखिए हमारे पास ऑप्शन आ गया D, and this is the correct answer, ठीक है। तो हमने एलिमिनेशन से भी निकाल लिया था और फाइनली सॉल्व करके भी निकाल लिया, ठीक है। इसमें ना कई बार क्या होता है कि हम लोग कुछ वैल्यूज डाल के चेक भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए x की वैल्यू आप You know zero degree, ten degree, twenty degree जैसे भी बनता है, एक अच्छा एंगल बनने के लिए, अच्छा एंगल बनाने के लिए आप वो वैल्यूज डाल के यहाँ पे चेक कर सकते हो। जैसे मान लीजिए हम जीरो डिग्री डाल के देखते हैं तो लेकिन कॉट जीरो अनडिफाइंड हो जाएगा तो जीरो नहीं डालेंगे हम, ठीक है। तो एक काम करते हैं थर्टी डिग्री डाल के देख लेते हैं। तो थर्टी डिग्री डालिएगा तो कॉट थर्टी डिग्री कितना होता है, रूट थ्री, ठीक है। फिर ये हो जाएगा cot thirty degree plus sixty degree ninety degree, cot ninety degree कितना हो जाता है, जीरो प्लस ये क्या हो जाएगा आपके पास cot one fifty degree, cot one fifty degree कितना होता है, माइनस कॉस थर्टी डिग्री, तो माइनस रूट थ्री, है ना। तो ये जीरो आना चाहिए। तो कॉट थर्टी डिग्री पे आपकी वैल्यू जीरो आनी चाहिए, मतलब x is equal to thirty degree पे वैल्यू जीरो आनी चाहिए। अब वहां पे ना आपको देखो, आप देखोगे तो ये दोनों तो ऑप्शन इजीली एलिमिनेट हो जाएंगे। यहां पे ये कॉट 90 डिग्री आ रहा है, यानी ये ऑप्शन पॉसिबल हो सकता है या ये ऑप्शन पॉसिबल हो सकता है। अब यहां से फिर आप फंस जाओगे। तो इसीलिए मैं कभी भी इस तरीके से वैल्यूज पुट करके निकालने में बिलीव नहीं रखता, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि स्पेशली जेई टाइप के एग्जामिनेशन में ऑप्शंस इस तरीके से फॉर्म किए जाते हैं ना कि आप ऐसे पुट करके बहुत जल्दी आंसर नहीं निकाल पाओगे, ठीक है। तो इसलिए प्रॉपर मेथड आपको पता होना चाहिए, ठीक है। जब कुछ नहीं समझ में आए तो ऑप्शन रख के आप आ, कुछ ऑप्शंस, मतलब कुछ वैल्यूज रख के ऑप्शंस एलिमिनेट कर सकते हो, ठीक है। ऑलराइट, नेक्स्ट है हमारे पास इफ x की वैल्यू है 5 पाई बाई टू से 3 पाई के बीच में। X की वैल्यू कहां से कहां तक दी हुई है, 5 pi by two to three pi. तो सबसे पहले हम क्वाड्रेंट डिसाइड करते हैं ये किस क्वाड्रेंट का है, ठीक है। तो 5 पाई बाई टू यानी कौन सा हो गया, अगर आप यहां से देखते हैं x को अगर हम सीधे कंपेयर करें सीधे, तो x को अगर हम कंपेयर करते हैं तो 5 पाई बाई टू यानी 1 pi by two, two pi by two, three pi by two, four pi by two, five pi by two. तो 5 पाई बाई टू से 3 पाई ये आपका सेकेंड क्वाड्रेंट है। बस ध्यान में रखेंगे, अभी इसकी जरूरत पड़ेगी कि नहीं ये मुझे नहीं पता, ठीक है। बस ये ध्यान में रखेंगे कि ये जो x दिया हुआ है ये सेकेंड क्वाड्रेंट का एंगल है, ठीक है। अब हमें दिया हुआ है कि इस एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करिए, root over one minus sine x plus root over one plus sine x upon root over one minus sine x minus root over one plus sine x. अब देखिए वन प्लस साइन एक्स और वन माइनस साइन एक्स का ना एक बड़ा अच्छा रिजल्ट बनता है। कैसे, देखिए अगर हमारे पास वन, इसको मैं प्लस माइनस दोनों लिख देता हूं, साइन एक्स, ठीक है क्या, वन को क्या मैं sine square x by two plus cos square x by two लिख सकता हूं? बिल्कुल, क्योंकि ये तो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है। और साइन एक्स को क्या मैं two sine x by two और कॉस एक्स बाई टू लिख सकता हूं, बिल्कुल हाफ एंगल फॉर्मूला। तो अगर आप यहां प्लस लेते हो तो ये बन जाएगा a square plus b square plus two a b, और माइनस लेते हो तो ये बन जाएगा a square plus b square minus two a b. यानी इन बोथ केसेस आपके पास एक परफेक्ट स्क्वायर बनेगा। जब प्लस लोगे तो ये प्लस के साथ परफेक्ट स्क्वायर बनेगा, है ना, और जब माइनस लोगे तो ये माइनस के साथ परफेक्ट स्क्वायर बनेगा। यानी आपके पास वन प्लस साइन एक्स आप लिख सकते हो sine x by two plus cos x by two का होल स्क्वायर, और वन माइनस साइन एक्स लिख सकते हो sine x by two minus cos x by two का होल स्क्वायर। तो ये वैल्यूज मैं यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देता हूं फॉर द टाइम बीइंग, इसको मैं वाई बोल देता हूं, ठीक है। तो वाई आप अगर देखोगे तो ये बन गया root over one minus sine x, क्या लिख सकते हैं हम, sine x by two minus cos x by two minus cos x by two whole square, ठीक है क्या। फिर यहां पे प्लस था और ये हो जाएगा आपके पास sine x by two and plus cos x by two whole square, ठीक है, अपॉन सिमिलरली यहां पे भी आपके पास सेम एक्सप्रेशन आ जाएगा, है ना, ये बन जाएगा sine x by two minus cos x by two whole square है and minus root over sine x by two plus cos x by two whole square. अब यहां पे एक और फंडा है जो हमें पता होना चाहिए, क्या, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसको अगर आप गलत करोगे तो क्वेश्चन फिर गलत होने के, बहुत सारे क्वेश्चन गलत होने की संभावना हो जाती है। आपको हमेशा ध्यान में रखना है कि रूट ओवर एक्स स्क्वायर जो होता है ये हमेशा मॉड एक्स होता है, क्योंकि स्क्वायर रूट क्वांटिटी ना हमेशा पॉजिटिव होती है, नेगेटिव नहीं होती, ठीक है। तो रूट ओवर एक्स स्क्वायर जब भी होगा एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ एक्स होगा। ये बात समझ में आई? तो इसको देखते हुए हमें लिखना पड़ेगा इसको mod of sine x by two, है ना, minus cos x by two plus, plus mod of sine x by two and sorry यहां minus x, plus cos x by two upon यहां आपके पास बन गया mod of sine x by two minus cos x by two and minus यहां पे बन जाएगा mod of sine x by two plus cos x by two.
अब देखिए मॉड की क्या प्रॉपर्टी होती है कि मॉड के बाहर अगर x को निकालोगे तो ये x होगा कब? जब x greater than equal to zero हो, और ये माइनस एक्स हो जाता है जब x लेस देन ज़ीरो हो, ठीक है। तो अब यहां पे अगर आपको मॉड खोलना है तो आपको ये देखना पड़ेगा कि sin x by two minus cos x by two positive है कि नहीं, और sin x by two plus cos x by two positive है कि नहीं। तो इसके लिए एक काम करते हैं, हम लोग एक ग्राफ बना लेते हैं, ठीक है। ग्राफ से हम इजीली आइडेंटिफाई कर पाएंगे। तो देखिए, और एक ही ग्राफ पे साइन और कॉस दोनों का ग्राफ बना लेते हैं एक ही एक्सिस पे। तो ये हमारे पास हो जाएगा साइन एक्स का ग्राफ, ठीक है, और यहां पे आपके पास हो जाएगा कॉस एक्स का ग्राफ। ये कुछ ऐसा कॉस एक्स का ग्राफ, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, x by two, x की वैल्यू कहां से कहां तक है? फाइव पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू तक। तो x by टू की वैल्यू कहां से कहां तक होगी? x by two की वैल्यू अगर हम निकालना चाहें तो, तो टू से डिवाइड कर दीजिए, यानी x by टू जो होगा वो फाइव पाई बाई फोर से लेकर, है ना, थ्री पाई बाई टू तक के बीच में हो जाएगा। यानी ये x by टू किस क्वाड्रेंट में हुआ? थर्ड क्वाड्रेंट में, ठीक है क्या? ध्यान से देखिए, ये थर्ड क्वाड्रेंट में हो जाएगा। तो एक काम करते हैं, इस ग्राफ पे लोकेट करते हैं। देखिए कॉस और साइन दोनों बराबर कहां पे होते हैं? एक तो पाई बाई फोर पे होते हैं, ठीक है, और दूसरी बार बराबर कब होते हैं? ये pi plus pi by four, that is five pi by four पे, ठीक है क्या? क्योंकि इस पे दोनों ही पॉजिटिव होंगे और pi plus pi by four पे दोनों ही नेगेटिव हो जाते हैं, तो यहां पे दोनों बराबर होते हैं। तो फाइव पाई बाई फोर तो यहां हुआ और थ्री पाई बाई टू यहां कहीं हुआ। तो जो हम रीजन जिसमें इंटरेस्टेड हैं वो ये वाला रीजन है, ठीक है, फाइव पाई बाई फोर से थ्री पाई बाई टू वाला ये वाला रीजन है, है ना। अब देखिए ध्यान से, ये है हमारा कॉस का ग्राफ और ये है हमारा साइन का ग्राफ। तो इस पूरे रीजन में देखिए कॉस का ग्राफ साइन के ग्राफ से ऊपर है, समझ में आ रही बात? यानी कॉस एक्स बाई टू जो होगा वो साइन एक्स बाई टू से बड़ा होगा, ठीक है क्या? कॉस एक्स बाई टू जो होगा वो साइन एक्स बाई टू से बड़ा होगा। तो अब यहां पे sine x by two minus cos x by two जो लिखा हुआ है, ये वैल्यू नेगेटिव हो गई क्योंकि साइन छोटा है और कॉस बड़ा है। तो अगर ये मॉडुलस के अंदर की क्वांटिटी नेगेटिव है तो मॉडुलस हटाएँगे, ठीक है, एक काम करते हैं ग्राफ को इधर रख लेते हैं क्योंकि आपको शायद दिखाना हो गया, ठीक है। एक बार फिर से मैं इस ग्राफ को एक्सप्लेन कर देता हूँ, फिर से देखिए ध्यान से। ये फाइव पाई बाई टू से, ठीक है, फाइव पाई बाई फोर से थ्री पाई बाई टू वाला रीजन, वो ये वाला रीजन है। देखिए ये फाइव पाई बाई टू हो गया और ये थ्री पाई बाई टू हो गया। इस रीजन में हमारे पास कॉस का जो ग्राफ है वो साइन के ग्राफ से ऊपर है, यानी कॉस एक्स बाई टू जो होगा वो साइन एक्स बाई टू से बड़ा होगा, ठीक है क्या। अब देखिए यहाँ से ये जो sine x by two minus cos x by two है, यानी ये नेगेटिव हो गया क्योंकि साइन छोटा है और कॉस बड़ा है, तो नेगेटिव हो गया। तो मॉडुलस खोलिएगा तो नेगेटिव के लिए ये माइनस साइन के साथ बाहर खुलेगा, तो यानी ये जो खुलेगा एक्सप्रेशन, ठीक है, वो क्या हमें देगा, ये हमें देगा minus sine x by two और ये हो जाएगा आपका plus cos x by two, ठीक है क्या। Similarly since sine x by two और कॉस एक्स बाई टू दोनों ही एंगल थर्ड क्वाड्रेंट के हैं तो दोनों ही नेगेटिव हैं। देखिए वाई एक्स एक्सिस के नीचे है ना, यानी दोनों ही नेगेटिव हैं, यानी इन दोनों का सम यहाँ पे क्या है, नेगेटिव है, तो ये भी जो खुलेगा वो माइनस साइन के साथ खुलेगा, तो यानी यहाँ पे हो जाएगा minus sine x by two, है ना, and minus cos x by two, ठीक है, डिवाइडेड बाई, अब तो हमें क्लियर हो ही गया है, ये खुलेगा तो ये minus sine x by two and plus cos x by two हो जाएगा, और यहाँ खुलेगा तो ये माइनस के साथ खुलता और यहाँ पहले से ही एक माइनस है तो मिलके प्लस हो गया, तो ये बन जाएगा plus sine x by two and plus cos x by two, ठीक है। यहाँ से देखिए आपके पास cos x by two cos x by two cancel हो गया, यहाँ से sine x by two sine x by two cancel हो गया, तो न्यूमरेटर बन जाएगा minus two sine x by two और डिनोमिनेटर बन जाएगा minus two cos x by two. Two cancel कर देते हैं तो यानी ये हो गया हमारे पास minus sine x by two upon cos x by two, यानी फाइनल आंसर हमारा हो जाएगा minus tan x by two. यानी यहाँ से कौन सा ऑप्शन सही दिख रहा है आपको, ऑप्शन डी, तो डी हमारा सही आंसर होगा। तो ये बात हमेशा याद रखिए, दो चीजें सीखने को मिली यहाँ पे कि आपके पास अगर वन प्लस साइन एक्स है तो आप उसको sine x by two plus cos x by two का होल स्क्वायर लिख सकते हो, वन माइनस साइन एक्स है तो sine x by two minus cos x by two का होल स्क्वायर लिख सकते हो। स्क्वायर रूट से अगर कोई क्वांटिटी बाहर निकालते हो तो हमेशा एकदम ये अपने दिमाग में डाल लो कि स्क्वायर रूट से कोई भी क्वांटिटी अगर हम बाहर निकालेंगे तो हमेशा मॉड के साइन के साथ निकालेंगे, और मॉड हटाएँगे कैसे, अंदर वाली क्वांटिटी के साइन पे डिपेंड करेगा। मॉड के अंदर जो क्वांटिटी है अगर वो पॉजिटिव हुई तो एज इट इज वो मॉड के बाहर बाहर, बाहर आ जाएगा, और अगर मॉड के अंदर की क्वांटिटी नेगेटिव हुई तो नेगेटिव साइन के साथ वो क्वांटिटी बाहर आएगी मॉड के, ठीक है, ऑल राइट।
अगला सवाल है हमारे पास the value of cot seven and half degree plus sixty seven and half degree minus cot sixty seven and half degree minus tan seven and half degree. ठीक है, ये वैल्यू है। तो एक काम करते हैं ना कि ये सेवन एंड हाफ डिग्री वाले जो टर्म्स हैं इनको साथ में ले लेते हैं और ये जो sixty seven and half degree वाले टर्म है इनको साथ में ले लेते हैं। ठीक है क्या? तो उससे क्या होगा कि हमारे पास काफी थोड़ा सा आसान हो जाएगा चीजों को समझना। तो एक, एक काम करते हैं, ये लिख लेते हैं, इसको मैं y बोल देता हूं क्योंकि इसकी वैल्यू निकालनी है हमें। तो y is equal to हो गया, ठीक है, cot 7.5 degree minus tan 7.5 degree, ठीक है, और माइनस, यहां से भी मैं माइनस कॉमन के साथ लिख रहा हूं, cot 67.5 degree minus tan 67.5 degree, ठीक है क्या? अच्छा, आगे बढ़ने से पहले ये लिखा हुआ है हमें दोनों ही टर्म, दोनों ही एक्सप्रेशन जो हमें दिख रहे हैं वो cot theta minus tan theta के फॉर्म में दिख रहे हैं। तो एक बार मैं चाहता हूं कि cot theta minus tan theta को थोड़ा देख लें कि कहीं कोई ढंग का एक्सप्रेशन बनता है क्या इससे। तो आइए इस तरफ हम लोग cot theta minus tan theta के बारे में देखते हैं। तो cot theta minus tan theta अगर हमने लिखा, ठीक है, ध्यान से देखिए, तो ये क्या हो जाएगा, इसको मैं लिख सकता हूं cos theta upon sin theta minus sin theta upon cos theta, है ना। तो इसको मैं cos upon sin minus sin upon cos, simplify करेंगे तो ये हो जाएगा, देखिए cos square minus sin square, तो cos square minus sin square upon sin into cos। तो ये तो cos टू थीटा दिख रहा है हमें, ये क्या दिख रहा है, cos टू थीटा। और इधर अगर टू से मल्टीप्लाई कर लें, ठीक है, तो यानी इधर ऊपर में हमने टू से मल्टीप्लाई कर दिया और नीचे टू साइन कॉस मिलके क्या बन जाएगा, साइन टू थीटा, है ना। तो ये इफेक्टिवली आपको दिख रहा है two cot two theta, two cot two theta, यानी यहां से एक बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट आ गया और ये भी हमें बहुत बार काम आता है। इसको मैं अभी ये चीज हमने समझ ली, ये आया कैसा, तो एक रिजल्ट के तौर पे ही इसको याद करके रख लीजिए। रिजल्ट क्या है, रिजल्ट ये है कि आपके पास cot theta minus tan theta अगर आप लिखते हो तो ये बन जाएगा टू कॉट टू थीटा। आप इसको एक और तरीके से प्रूव कर सकते थे, कैसे, देखिए ध्यान से, इसको मैं मिटा दूं फॉर द टाइमिंग, मैं इसको मिटा देता हूं क्योंकि मुझे लग रहा है कि आपने ये चीज समझ ली होगी, ठीक है। तो मैं इसको मिटा के और एक और तरीके से ये प्रूफ करता हूं, देखिए ध्यान से। तो आपके पास है cot theta minus tan theta, है ना।
टैन थीटा को मैं वन अपॉन कॉट थीटा लिख देता हूँ, तो ये क्या बन जाएगा, cot theta minus one upon cot theta. और ये देखिएगा तो ये बन गया cot square theta minus one upon cot theta. अब अगर आप टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देते हो तो ये जो फॉर्मूला बना cot square theta minus one upon two cot theta, ये किसका फॉर्मूला होता है, कॉट टू थीटा का। तो यहाँ से भी आपका रिजल्ट आ गया टू कॉट टू थीटा, ठीक है ना। तो ये काफी इंपॉर्टेंट रिजल्ट है और बहुत बार हमें काम आता है, ठीक है। तो आप चाहें तो इसको गांठ बाँध करके याद रख लें, ठीक है। आइए फिर अब इस रिजल्ट का यूज करते हुए हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो ये लिखा हुआ है cot theta minus tan theta, तो हमारे पास ये वैल्यू कितनी बन जाएगी, ये वैल्यू हमारे पास बन जाएगी, ठीक है, ये बन जाएगी टू कॉट फिफ्टीन डिग्री, है ना, टू कॉट टू थीटा, और माइनस यहाँ से क्या बन जाएगा टू कॉट, टू कॉट ये 67.5 इंटू टू, तो कितना हो जाएगा 135 डिग्री, है ना। तो ये 135 डिग्री हो गया। अब देखिए ध्यान से, कॉट 15 डिग्री की वैल्यू, कॉट 15 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, अ, 45 माइनस थर्टी, ठीक है। तो two cot 45 minus thirty, cot 45 minus thirty, तो फॉर्मूला क्या हो जाता है, cot A cot B plus one upon cot B minus cot A, ठीक है। तो ये बन गया cot 45 degree that is one into cot 30 degree that is root three minus plus one upon, upon cot 30 degree minus cot 45 degree, तो ये बन जाएगा। और यहाँ से कॉट 135 डिग्री हुआ ना, ठीक है। तो कॉट 135 डिग्री को क्या लिख सकते हैं, 180 डिग्री माइनस 45 डिग्री। तो cot of 180 degree minus 45 degree कितना होता है बताइए, cot of 180 degree minus 45 degree, ये आपका बन जाएगा माइनस कॉट 45 डिग्री, है ना, यानी ये माइनस वन बन जाएगा। तो इफेक्टिवली ये वैल्यू आ गई आपकी प्लस टू। आप चाहें तो इसको रैशनलाइज कर सकते हैं। ऊपर नीचे मैं क्या करता हूँ, रूट थ्री प्लस वन से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो रूट थ्री प्लस वन से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो ये बन जाएगा आपका root three plus one whole square divided by two and plus two, ठीक है। ये टू टू कैंसिल। अब इसको आप चाहें तो सिंप्लीफाई कर लीजिए, तो ये क्या बन जाएगा, four plus two root three और प्लस टू यानी six plus two root three. ये आपके पास एक्सप्रेशन बन रहा है। आप चाहें तो टू कॉमन ले सकते हैं, लेकिन ठीक है, अगर यहाँ से आप देखें तो टू कॉमन ले लीजिए, ये क्या बन जाएगा थ्री प्लस रूट थ्री, ठीक है क्या।
अब देखते हैं कौन सा ऑप्शन हमारा सही है। ऑप्शन ए दिया हुआ है रैशनल नंबर, गलत हो गया। ऑप्शन बी इररैशनल नंबर, तो क्लियरली ये एक इररैशनल नंबर है तो ये सही ऑप्शन हो जाएगा। Option C twice of three plus two root three, यहाँ पे थ्री प्लस रूट थ्री था तो ये भी गलत हो गया, और twice of three minus root three ये भी गलत हो गया। तो सिर्फ एक ही ऑप्शन हमारे पास सही है, दैट इज ऑप्शन बी। तो हमारा ये आंसर हो जाएगा एन इररैशनल नंबर। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है हमारे पास x plus y is equal to three minus cos four theta. ठीक है, x प्लस वाई क्या दिया हुआ है, three minus cos four theta, और x माइनस वाई दिया हुआ है four plus, sorry four times of sine two theta. तो आपको बताना है इसमें से कौन सा Relation सही है। ठीक है, तो एक काम करते हैं, मैं x और y की वैल्यूज निकाल लेता हूं। इन दोनों को ऐड कर दें तो इन दोनों को ऐड कर दें तो हमारे पास 2x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, देखिए तो three minus cos four theta है ना, और plus four sine two theta, ये बन जाएगा। अच्छा, ये cos फोर थीटा है तो मैं चाहता हूं इसको साइन टू थीटा के फॉर्म में कन्वर्ट कर देना। ठीक है, तो मैं इसको लिखता हूं three minus cos four theta को अगर हमें यानी ये cos टू थीटा का फॉर्मूला लगेगा, तो cos टू थीटा क्या होता है, one minus two sine square theta, तो ये one minus two sine square two theta बन जाएगा, और यहां से आपके पास बन गया plus four sine two theta. ठीक है क्या, अब अगर हम सिंप्लीफाई करें तो ये लिखा हुआ है हमारे पास, ध्यान से देखिए, two plus two sine square two theta और प्लस तो टू कॉमन ले लीजिए और सिंपली ये बन जाएगा two sorry sine square theta sine square theta plus two sine two sine square two theta sorry plus two sine two theta है ना, two sine two theta and plus one. तो ये तो परफेक्ट स्क्वायर बन गया। टू चाहे तो आप कैंसिल कर लें, तो यानी यहां से x की जो वैल्यू बन जाएगी ये बन जाएगी आपके पास square of sine two theta plus one, है ना। तो अभी फिलहाल के लिए मैं इसको फर्स्ट एक्सप्रेशन बोल देता हूं। ठीक है क्या, ऑल राइट। चाहे तो आप यहां से स्क्वायर रूट भी ले ले, ले सकते हैं, लेकिन हम हमें जैसी जरूरत पड़ेगी उसके हिसाब से देखेंगे। फिर मैं क्या करता हूं, this minus this divided by two, यानी दिस माइनस दिस ही अभी कर लीजिए, तो टू वाई की जो वैल्यू हो जाएगी वो ये एक्सप्रेशन माइनस ये एक्सप्रेशन, तो कितना बन गया three minus cos four theta and minus four sine two theta. ठीक है क्या, तो जो सिर्फ एक डिफरेंस आएगा, वो इस प्लस साइन के बदले में माइनस साइन लिखना है, यानी जो ये साइन टू थीटा का कोएफिशिएंट हो जाएगा वो नेगेटिव हो जाएगा, साइन टू थीटा का कोएफिशिएंट नेगेटिव, तो डायरेक्टली लिख दूं मैं, तो ये बन जाएगा ट्वाइस ऑफ, ये देखिए तो साइन टू थीटा का कोएफिशिएंट अगर यहाँ नेगेटिव हुआ तो sine square two theta minus two sine two theta और प्लस वन, तो ये sine one minus sine two theta का होल स्क्वायर नहीं हो जाएगा, बिल्कुल, या फिर आप sine two theta minus one लिख सकते हैं, कोई बात नहीं है। तो यहां से जो y आया, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, one minus sine two theta का होल स्क्वायर, ठीक है क्या। अब यहां से अगर हम देखते हैं दोनों इक्वेशन, तो फर्स्ट इक्वेशन से अगर आप देखिए तो दोनों तरफ स्क्वायर रूट अगर ले लें तो root of x is equal to आपके पास क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा sine two theta plus one, ठीक है क्या। सिमिलरली रूट ऑफ वाई अगर आप निकालें तो ये क्या बन जाएगा, one minus sine two theta, और दोनों को अगर आप ऐड कर दीजिए, इन दोनों को अगर आप ऐड कर दीजिए तो आपके पास रिजल्ट बन गया root x plus root y is equal to two, ठीक है क्या। तो ये आपके पास सोल्यूशन हो गया। आप देखते हैं ऑप्शन हमारा कौन सा मैच कर रहा है, तो डी ऑप्शन मैच कर रहा है और ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट थर्टींथ है हमारे पास, if a is equal to this and b is equal to this, then root over a square plus b square की वैल्यू निकालनी है। तो एक काम करते हैं, direct a square plus b square निकाल लेते हैं। अब देखिए a square plus b square जब आप निकालोगे, ठीक है, तो ये a plus b plus c का होल स्क्वायर का फॉर्म है, तो दिस स्क्वायर आएगा plus this square plus this square, और इधर से बी स्क्वायर में भी आपके पास आएगा this square plus this square plus this square. ध्यान से देखिए, यानी ए स्क्वायर में आपके पास एक टर्म आएगा sine square two pi by seven, और बी स्क्वायर में आपके पास एक टर्म आएगा cos square two pi by seven, मिलके क्या हो गया वन, ऐड करोगे तो वन हो जाएगा। Similarly sine square four pi by seven plus cos square four pi by seven add होके वन हो जाएगा। Similarly sine square eight pi by seven plus cos square eight pi by seven, ये भी ऐड होके क्या हो जाएगा वन, तो one plus one plus one three तो हमारे पास आ गया, प्लस अब a plus b plus c का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus c square plus twice of a b plus b c plus c a, तो यानी ट्वाइस ऑफ यहां पे आपके पास टर्म आएगा a b, that is sine two pi by seven, ठीक है, और साइन Four pi by seven. Similarly इधर कॉस वाले में भी आएगा क्या वो? कॉस वाले में cos two by by two pi by seven into cos four pi by seven, तो इसको मैं साथ में ही लिख लेता हूँ, plus cos two pi by seven cos four pi by seven, क्योंकि फॉर्मूला बन जाएगा ना फिर। सिमिलरली साइन वाले में दूसरा टर्म आएगा sine four pi by seven into sine eight pi by seven, तो ये बन गया sine of four pi by seven into sine eight pi by seven, है ना। और कॉस वाले में भी ये टर्म बनेगा क्या, plus cos of four pi by seven cos eight pi by seven, ठीक है। और आखिरी टर्म साइन वाले में क्या बनेगा, sine two pi by seven into sine eight pi by seven, तो ये बन गया sine of two pi by seven sine eight pi by seven, और कॉस वाले में भी ये टर्म बनेगा plus cos of two pi by seven and cos of eight pi by seven. तो ये एक्सप्रेशन बन गया। अब देखिए ध्यान से, ये वाला फॉर्मूला अगर आप देखोगे, ये वाला एक्सप्रेशन, ठीक है, ये एक्सप्रेशन, तो ये लिखा हुआ है cos A cos B plus sine A sine B. Formula क्या हो जाता है cos A cos B plus sine A sine B का, cos of A minus B, ठीक है। तो मैं इधर लिख रहा हूं, ध्यान से देखिए, थ्री प्लस पहला टर्म बन जाएगा cos of A minus B, यानी cos of four pi by seven minus two pi by seven, तो ये बन गया cos of two pi by seven, ठीक है क्या, प्लस वापस से ये वाला टर्म देखिए, है ना, तो इस केस में क्या होगा, ये cos A cos B plus sine A sine B, तो cos of A minus B, तो cos of eight pi by seven minus four pi by seven क्या बन जाएगा, cos of four pi by seven, ठीक है क्या, प्लस फिर यहां से देखिए वापस से cos of eight pi by seven minus two pi by seven, यानी cos of six pi by seven, ठीक है क्या। अब ये हमें फॉर्मूला दिख रहा है वो एपी वाला, याद करिए यहां पे सारे एंगल्स का डिफरेंस, कंसेक्यूटिव एंगल्स का डिफरेंस, देखिए यहां भी difference two pi by seven, यहां भी difference two pi by seven, तो ये क्या है, एपी वाले टर्म्स हैं, तो एपी का फॉर्मूला हम लगा सकते हैं क्या, बिल्कुल। तो ये क्या बन जाएगा हमारे पास, cos of first angle plus last angle divided by two, तो first angle plus last angle divided by two क्या बन जाएगा, four pi by seven into sine of number of terms, तो यहां थ्री है, और डिफरेंस कितना आ रहा है हमारे पास, टू पाई बाई सेवन, उसका हाफ करना है तो ये थ्री पाई बाई सेवन हो गया, डिवाइडेड बाई साइन ऑफ, है ना, डिवाइडेड बाई साइन ऑफ हमारे पास कितना हो जाएगा, difference by two, that is pi by seven, ठीक है क्या, ये एक्सप्रेशन हो गया हमारे पास।
अब यहाँ से अगर हम देखें तो cos of four pi by seven into sine of three pi by seven upon sine of pi by seven आया, ठीक है। इसको हम लोग लिख सकते हैं टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं ऊपर नीचे, ठीक है, टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है। तो two cos A sine B, two cos A sine B का फॉर्मूला लगा सकते हैं हम, तो ये क्या बन जाएगा three plus two, two cos A sine B क्या होता है, कॉस ऑफ टू नहीं, यहाँ से हटा देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा sine of A plus B sine of A minus B, sorry sine of A plus B minus sine of A minus B. तो sine of A plus B कितना हो गया यहाँ से देखिए, sine of A plus B हो गया sine of seven pi by seven यानी pi and minus sine of A minus B that is pi by seven, ठीक है, डिवाइडेड बाई यहाँ से two sine pi by seven, ठीक है क्या, ये हम लिख सकते हैं। अब यहाँ से देखिए, है ना, यहाँ से हमारे पास, अच्छा यहाँ पे टू मिस हो गया था, ये टू रहेगा यहाँ पे, ठीक है, तो ये टू यहाँ रख ही देते हैं, ठीक है, तो टू और टू कैंसिल आउट ही हो गया, है ना। एक काम करते हैं इंटू टू रखते हैं, तो ये टू और ये टू कैंसिल आउट हो गया। साइन पाई की तो वैल्यू जीरो हो गई, और ये देखिए तो साइन पाई बाई सेवन और upon sine pi by seven, तो इफेक्टिवली ये वैल्यू क्या हो जाएगी माइनस वन, ठीक है, इंटू टू था यहाँ पे, मैं इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ इस तरफ ले आके ताकि आपको सही से दिखे, है ना, सॉरी, इसको मैं इस तरफ कर देता हूँ ताकि आपको सही से दिखे, ठीक है। तो ये हो गया माइनस वन, तो इफेक्टिवली हमारा जो आंसर हो जाएगा वो थ्री माइनस वन हो जाएगा, three minus one that is value हो जाएगी टू, लेकिन ये तो value A square plus B square की थी, हमें चाहिए था root over A square plus B square की वैल्यू, तो root over A square plus B square हमारे पास कितना हो जाएगा बताइए, रूट टू, रूट टू यानी यहाँ से कौन सा ऑप्शन सही हो गया, बी ऑप्शन, ठीक है क्या। अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if f x is equal to sine three x upon sine x और एक्स की वैल्यू एन पाई नहीं है, then range of value of f x. हमेशा ये याद रखिए, ये वाला टर्म हम याद रखेंगे कि एक्स की वैल्यू एन पाई नहीं है, ठीक है, रेंज निकालना है हमें। तो f x is equal to sine three x को हम क्या लिख सकते हैं, three sine x Minus four sine cube x, ठीक है क्या, और डिवाइडेड बाई साइन एक्स। तो साइन एक्स कॉमन होके हम कैंसिल कर देते हैं, तो यहाँ से आपके पास बन जाएगा three minus four sine square x, ठीक है क्या। अब इसकी मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू ही तो निकालनी है, तो बताइए तो एफ एक्स की जो मिनिमम वैल्यू होगी वो क्या होगी, तो साइन स्क्वायर एक्स की जब मैक्सिमम वैल्यू डाल दीजिएगा तो एफ एक्स की मिनिमम वैल्यू आ जाएगी। तो साइन स्क्वायर एक्स की मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है, वन, तो एफ एक्स की मिनिमम वैल्यू हो गई माइनस वन, ठीक है। एफ एक्स की मैक्सिमम वैल्यू के लिए हमें थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। एफ एक्स की मैक्सिमम वैल्यू के लिए ये साइन स्क्वायर एक्स क्या होना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए, और हमें पता है कि साइन स्क्वायर एक्स की मिनिमम वैल्यू क्या होती है, जीरो। लेकिन जीरो होने के लिए एक्स को मल्टीपल ऑफ पाई होना पड़ेगा, है ना। एक्स को क्या होना पड़ेगा, मल्टीपल ऑफ पाई। लेकिन यहाँ से दिया हुआ है कि x is not a multiple of pi, ठीक है, यानी एग्जैक्टली इक्वल नहीं हो सकता। या फिर आप इस तरीके से भी देख सकते हो कि ये जो साइन स्क्वायर एक्स है, है ना, sine square x, sine square x की मिनिमम वैल्यू अभी जीरो के बराबर नहीं होगी, ठीक है। बराबर क्यों नहीं होगी, क्योंकि x एन पाई नहीं हो सकता, और अगर x एन पाई नहीं होगा तो साइन जीरो नहीं होगा, साइन जीरो नहीं होगा तो साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू जीरो नहीं होगी। मैक्सिमम अभी भी क्या हो सकता है, वन। अब आपको चाहिए minus four sine square x, तो आपको क्या करना पड़ेगा, माइनस फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इनइक्वालिटी का एक रूल होता है कि अगर आप नेगेटिव नंबर से कभी भी इनइक्वालिटी को मल्टीप्लाई करते हो, यानी इनइक्वालिटी के अक्रॉस टर्म्स को अगर आप नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई करते हो तो इनइक्वालिटी रिवर्स हो जाती है। कैसे, ध्यान से देखिए, यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ। जैसे आपके पास इनइक्वालिटी है कि थ्री ग्रेटर देन टू, ये सही इनइक्वालिटी है। अब चलिए मैं इस इनइक्वालिटी के अक्रॉस माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो माइनस वन से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, ये बन जाएगा माइनस थ्री और ये बन जाएगा माइनस टू। बताओ तो अभी इनइक्वालिटी क्या हो गई, माइनस टू बड़ा होता है माइनस थ्री से, तो इनइक्वालिटी क्या हो जाता है, चेंज। ये याद रखिएगा हमेशा कि इनइक्वालिटी के अक्रॉस अगर हम कभी भी नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो इनइक्वालिटी का साइन क्या हो जाता है, चेंज हो, हो जाता है। तो इस बार जब माइनस फोर से आप मल्टीप्लाई करोगे तो इनइक्वालिटी का साइन रिवर्स हो जाएगा, तो minus four sine square x है ना, और ये हो जाएगा greater than equal to minus four. अब इसमें हम क्या ऐड कर रहे हैं, थ्री ऐड कर रहे हैं, तो थ्री ऐड कर दीजिए, तो यहाँ पे थ्री हो जाएगा आपके पास, है ना, zero plus three is less than Three minus four sine square x is greater than, इसमें भी थ्री जब ऐड कर दीजिएगा तो कितना हो जाएगा आपके पास माइनस वन। तो क्लियरली ये जो three sine three minus four sine square x है, इसकी मिनिमम वैल्यू माइनस वन और मैक्सिमम वैल्यू क्या हो रही है? थ्री, लेकिन ओपन इंटरवल में। तो क्लियरली जो एफ एक्स का हमारा रेंज हो जाएगा वो रेंज होगा कहां से कहां तक, मिनिमम से, तो मिनिमम माइनस वन क्लोज पे रहेगा और मैक्सिमम जो थ्री रहेगा वो ओपन पे रहेगा। तो यहां पे देखिए, अगर आप ये ध्यान में नहीं देते तो आप फटाफट ए ऑप्शन मार्क करके आ जाते और वो गलत हो जाता। हमारा सही ऑप्शन क्या है? ऑप्शन डी। ठीक है, अगला सवाल है मैक्सिमम एंड मिनिमम वैल्यू। ऐसे क्वेश्चंस हमने किए हैं, लेकिन फिर भी मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आप इन इस क्वेश्चन का तो पूरी तरीके से सही आंसर निकालेंगे। ठीक है, तो आइए निकालते हैं। हम इसको y बोल देते हैं। तरीका मैंने आपको बताया था कि हमें पहले परफेक्ट स्क्वायर बनाना होता है, तो एक काम करते हैं, टू हम कॉमन बाहर निकाल लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास लिखा हुआ है साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है, और माइनस ये बन जाएगा थ्री बाई टू। तो एक काम मैंने बताया था कि इसको टू से मल्टीप्लाई करो और साइन थीटा का जो कोएफिशिएंट बना उसको टू से डिवाइड करो, तो थ्री बाई फोर हो जाएगा और साइन थीटा। फिर परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसके स्क्वायर्स को हमें ऐड करना पड़ेगा। तो नाइन अपॉन सिक्सटीन हम ऐड करते हैं और नाइन अपॉन सिक्सटीन हम सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, ठीक है, और ये प्लस टू को हम बाहर ही रहने देते हैं। अब देखिए ये क्या बन गया, ट्वाइस ऑफ, ये बन जाएगा हमारा sine theta minus three by four का होल स्क्वायर। तो sine theta minus three by four का होल स्क्वायर, ठीक है, और यहां से ये minus nine by eight, two से मल्टीप्लाई होके बाहर निकलेगा ना, तो टू से मल्टीप्लाई करिएगा तो माइनस नाइन बाई एट बाहर निकलेगा, तो minus nine by eight and plus two, ठीक है। तो इफेक्टिवली ये कितना हो गया, seven by eight and plus twice of sine theta minus three by four whole square. अब y की बताइए मिनिमम वैल्यू। मिनिमम के लिए स्क्वायर क्वांटिटी क्या होनी चाहिए, जीरो। तो स्क्वायर क्वांटिटी जीरो होने के लिए साइन थीटा की वैल्यू थ्री बाई फोर होनी चाहिए, और साइन थीटा का रेंज होता है माइनस वन से वन तक। तो क्या थ्री बाई फोर पॉसिबल है? बिल्कुल है। तो साइन थीटा की वैल्यू जब थ्री बाई फोर होगी तो ये इसकी मिनिमम वैल्यू हो जाएगी, तो यानी ये जीरो हो गया, तो y की मिनिमम वैल्यू क्या हो गई, सेवन बाई एट। और y मैक्सिमम, तो मैक्सिमम मैंने बताया था कि या तो साइन थीटा के एक्सट्रीम वैल्यू पे होगा, यानी या तो माइनस वन के करस्पॉन्डिंग होगा या, या फिर वन के करस्पॉन्डिंग होगा। अब आप अगर वन रखते हो तो ये one minus three by four, one by four का होल स्क्वायर हुआ, और माइनस वन रखते हो तो माइनस सेवन बाई फोर का होल स्क्वायर हुआ। वन बाई फोर का whole square one by sixteen होता है और माइनस सेवन बाई फोर का whole square forty nine upon sixteen होता है। तो ऑब्वियसली बड़ा कौन सा होगा, फोर्टी नाइन अपॉन सिक्सटीन। यानी आपको जो मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी वो sine theta is equal to minus one के करस्पॉन्डिंग मिलेगी। अब देखिए यूजुअली हम इस यहाँ पे टाइम कैसे बचा सकते हैं। आप क्या करिएगा कि आप पहले यहाँ पे माइनस वन रखिएगा, फिर सिंप्लीफाई करिएगा तो ये बन जाएगा फोर्टी नाइन अपॉन एट और प्लस सेवन, तो फिफ्टी सिक्स अपॉन एट और आंसर आपका सेवन आएगा। तो ऐसे कर सकते हैं। सबसे आसान तरीका क्या है कि जब हमने आइडेंटिफाई कर ही लिया कि ये sine theta is equal to minus one पे मैक्सिमम वैल्यू लेगा, तो यहीं पे डाल देते हैं ना सीधे, ये एक्सप्रेशन ज्यादा अच्छा दिख रहा है मुझे, ठीक है। तो साइन थीटा की वैल्यू माइनस वन हम यहीं पे डाल देते हैं, वहां से भी तो वही वैल्यू आएगी। तो साइन थीटा की वैल्यू माइनस वन यहां डालोगे तो ये हो गया two plus three and plus two that is seven. यहां से भी आपकी वैल्यू क्या आ गई, सेवन, लेकिन ज्यादा आसानी से आई, मेहनत नहीं लगना करना पड़ा, दिमाग को ज्यादा दौड़ाना नहीं पड़ा। तो क्लियरली आपकी मैक्सिमम वैल्यू सेवन आ रही है, minimum value seven by eight. तो आपको चाहिए था मैक्सिमम एंड मिनिमम वैल्यू, तो मैक्सिमम सेवन और मिनिमम सेवन बाई एट, ये आंसर हो जाएगा। अगला सवाल दिया हुआ है कि for theta belongs to zero to pi by two, the maximum value of this, है ना, is attained at what value theta. एक, एक और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं आपको, ऑल्दो हमने ये प्रोसेस किया हुआ है लेकिन फिर भी अगर आपके पास sine theta plus cos theta लिखा हुआ है, sine theta plus cos theta लिखा हुआ है, तो इसको मैं लिख सकता हूं root two times of sine of theta plus pi by four. कैसे आया, ध्यान से देखिए। तरीका मैंने बताया था कि हम क्या करने, हमें क्या करना है, इनके कोएफिशिएंट्स जो हैं, ये वो वाला टाइप है ना जहां पे साइन और कॉस का आर्ग्यूमेंट क्या हो, सेम हो। तो यहाँ पे आर्ग्यूमेंट साइन ऑफ साइन और कॉस का क्या है, सेम है। तो हम क्या करते हैं, कोएफिशिएंट के स्क्वायर का को ऐड कर देते हैं और उसको स्क्वायर रूट से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देते हैं। तो ये आया कैसे, तो हमने इसको स्क्वायर रूट टू से मल्टीप्लाई किया और डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो ये साइन ऑफ, मान लो यहाँ पे अभी फॉर द टाइमिंग हम थीटा को ही लेके चल रहे हैं, थीटा से देखिए कंफ्यूज ना हो तो एक काम करते हैं, थीटा को हटा के मैं एक्स लिख देता हूं, ठीक है। तो एक बार फिर से फटाफट ये लिख देते हैं sine x plus cos x, sine x plus cos x, और इसको हम लोग लिख सकते हैं root two times sine of x plus pi by four. कैसे, तो कोएफिशिएंट से जैसे मैंने बोला कि मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देंगे, कोएफिशिएंट के स्क्वायर रूट, कोएफिशिएंट के स्क्वायर के सम के स्क्वायर रूट से। तो ये बन जाएगा sine of x and plus one by root two cos of x. अब ये देखिए वन अपॉन रूट टू को हम क्या लिख सकते हैं, कॉस पाई बाई फोर, और ये वन अपॉन रूट को क्या लिख सकते हैं, साइन पाई बाई फोर। तो ये बन गया root of sine x cos pi by four, है ना, and plus cos x sine pi by four. देखिए फॉर्मूला बन गया क्या जो हमने लिखा था। तो ये क्या बन जाएगा, साइन ए प्लस बी यानी sine x plus pi by four. समझ में आया? तो वही चीज हम यहाँ पे डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी तो क्या लिखा हुआ है, sine x plus cos x. तो अगर मैं इसको y बोलता हूं और ये लिखा हुआ हमारे पास sine of theta plus pi by six and plus cos of theta plus pi by six, तो ये sine x plus cos x का फॉर्म लिखा हुआ है। इसको सीधे सीधे हम क्या लिख सकते हैं, root two times sine of x plus pi by four यानी theta plus pi by six plus pi by four. ठीक है क्या? अब हमें दिया हुआ है कि ये मैक्सिमम वैल्यू अटेन करता है किस वैल्यू ऑफ थीटा के लिए। तो साइन मैक्सिमम कब होता है, जब साइन के अंदर का आर्ग्यूमेंट क्या हो जाए, पाई बाई टू। तो for y to be maximum, ठीक है, आपके पास theta plus pi by six plus pi by four किसके बराबर हो जाना चाहिए, पाई बाई टू के, है ना। तो यानी यहां से थीटा आप निकालोगे तो सिंप्लीफाई करने के बाद आंसर क्या आ जाएगा, तो ये pi by four minus pi by six that is pi by twelve. तो पाई बाई ट्वेल्व आंसर आ जाएगा। और यहां से ऑप्शन हमारा कौन सा मैच हो रहा है, ऑप्शन ए। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अब ये बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है और बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है, इसको बहुत ध्यान से देखना आप, इसको बहुत यूनिक तरीके से हम लोग सॉल्व करेंगे। यहां पे फॉर द टाइमिंग इस एक्सप्रेशन की वैल्यू निकालनी है, तो मैं इसको p बोल देता हूं। P is equal to sine pi by fourteen, ठीक है, ध्यान से देखना इसको क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है ये, into sine three pi by fourteen, है ना, और into sine five pi by fourteen, ठीक है क्या, ये हमें लिखा हुआ है। अब यहां से मैं खुद से क्या कर रहा हूं, एक एक्सप्रेशन लिख रहा हूं q, और q मैं खुद से, याद रखो ये मैं खुद से लिख रहा हूं, तो ये क्या है, इसको मैं लिख रहा हूं cos of pi upon fourteen into cos of three pi upon fourteen और into cos of five pi upon fourteen, ठीक है क्या। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये हो गया p इंटू क्यू, और इसमें मैं क्या करता हूं, ध्यान से देखिए, तो सबको ब्रैकेट में कर लेते हैं, तो ये हो गया sine pi by fourteen into cos pi by fourteen, ठीक है क्या? और इसमें अगर हम टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दें तो ये two sine A cos B, two sine A cos A sine two theta का फॉर्मूला बन जाएगा। सिमिलरली हाफ और two sine of three pi by fourteen और into cos of three pi by fourteen, ठीक है क्या? Similarly into one by two times twice of sine of five pi by fourteen और into cos of five pi by fourteen, ठीक है क्या? ये one by two, one by two, one by two मिलके वन बाई एट आया, मैं इसको इधर लिख देता हूं, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा, two sine A cos A sine two A का फॉर्मूला, तो ये बन गया आपका sine of two pi by fourteen, ठीक है क्या, इंटू साइन ऑफ ये बन जाएगा आपके पास सिक्स पाई बाई फोर्टीन और ये आपके पास बन गया साइन ऑफ क्या बन जाएगा टेन पाई बाई फोर्टीन, ठीक है। अब ना मैं इसको चाहता हूं कि कॉस में कन्वर्ट कर लूं, तो sine of two pi by fourteen को अगर मुझे कॉस में कन्वर्ट करना है तो क्या करना पड़ेगा, cos of pi by two minus two pi by fourteen, ठीक है क्या। तो मैं इसको लिखता हूं वन बाई एट, इसको इस तरफ लिख लेते हैं, ये हो जाएगा हमारे पास वन बाई एट। ध्यान से देखिए, pi by two minus two pi by fourteen कितना बनेगा, pi by two minus two pi by fourteen, तो कितना बन जाएगा फाइव पाई बाई फोर्टीन। तो ये बन गया cos of five pi by fourteen, ठीक है क्या। Similarly pi by two minus six pi by fourteen कितना बनेगा, pi by two minus six pi by fourteen, ठीक है, तो ये पाई बाई फोर्टीन बन जाएगा ना, पाई बाई फोर्टीन, तो ये बन गया cos of pi by fourteen. फिर pi by two minus ten pi by fourteen कितना बनेगा, तो ये बन जाएगा minus three pi by fourteen, ठीक है क्या, क्या बनेगा minus three pi by fourteen. अच्छा, कॉस ऑफ माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा ही होता है, याद करिए, cos of minus theta is cos theta. तो ये cos of minus three pi by fourteen लिखिए या cos of three pi by fourteen लिखिए, एक ही बात है। अब देखिए इंटरेस्टिंग फैक्टर, ये तो वापस से हमारा क्यू बन गया, यानी हमारे पास जो रिजल्ट आया वो ये आया कि P Q is equal to one by eight times Q.
ठीक है क्या? PQ is equal to क्या आ गया? One by eight times Q. Clearly Q की वैल्यू जीरो तो है नहीं, क्योंकि इनमें से कोई भी एंगल 90 डिग्री नहीं है, तो ये Q और Q हो जाएगा कैंसिल, और यहां से P की वैल्यू सीधे सीधे हमारे पास क्या आ जाएगी, one by eight, and this will be our answer. तो देखिए कितना इंटरेस्टिंग तरीका है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का। ठीक है, तो यहां पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। अगला सवाल देखते हैं, the exact value of this. अब यहां से मुझे एक फील आ रही है, क्या फील आ रही है कि sine A sine B sine C लिखा हुआ है, तो कहीं से भी अगर मैं इसको two A two B two C के फॉर्म में लिख लेता तो हमारे पास एक रिजल्ट होता है, याद करिए, sine two A plus sine two B plus sine two C is equal to four times of sine A sine B sine C, होता है ना। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, 80 डिग्री दिया हुआ है, तो क्या साइन 20 डिग्री को साइन 160 डिग्री लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि साइन 20 डिग्री हमारे पास कितना हो जाएगा, साइन 20 डिग्री को sine of 180 degree minus 160 degree लिख सकते हैं, और sine of 180 degree minus theta हमारे पास क्या होता है, साइन थीटा ही होता है, तो ये साइन 160 डिग्री लिख सकते हैं। सिमिलरली इसको हम साइन 130 डिग्री लिख सकते हैं और इसको हम साइन 70 डिग्री लिख सकते हैं। तो यानी जो ये एक्सप्रेशन है इसको अगर y बोलते हैं तो ये लिखा हुआ है 96 sine 80 degree into sine 65 degree, है ना, और इंटू साइन 35 डिग्री। और यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात ये भी देखिए कि 80 degree plus 65 degree plus 35 degree, इसके लिए क्या होना चाहिए, 180 डिग्री होना चाहिए। तो clearly A plus B plus C 180 degree हो रहा है, यानी these three are the angles of a triangle. तो हमने एक याद करिए ट्रायंगल में कुछ आइडेंटिटीज पढ़ी थी, उसको अपन यूज कर सकते हैं यहाँ पे। तो ये साइन 20 डिग्री के बदले में मैं लिख रहा हूं sine of 160 degree plus यहाँ पे हो जाएगा आपके पास साइन ऑफ वन, फिफ्टी डिग्री था ना, तो 130 डिग्री है ना, और प्लस साइन ऑफ 70 डिग्री। तो क्लियरली ये लिखा हुआ है sine two A plus sine two B plus sine two C. Expand करने पे हमारे पास वैल्यू क्या हो जाती है, four sine A sine B sine C. तो ये sine 80 degree, sine 65 degree, sine 35 degree, और डिनोमिनेटर में हमारे पास बन जाएगा four times of sine 80 degree, sine 65 degree और साइन 35 डिग्री। ठीक है, ये पूरा हो गया कैंसिल, 96 अपॉन 4 आंसर हो जाएगा हमारा 24। ठीक है, तो यानी यहां से कौन सा ऑप्शन सही हो गया, ऑप्शन बी। ठीक है, तो ये अभी तक हमने जितने भी सवाल किए ये सिंगल करेक्ट ऑप्शंस वाले सवाल थे। अब हम जो क्वेश्चंस करेंगे वो मल्टीपल करेक्ट क्वेश्चंस करेंगे। तो इसको हम पार्ट टू, ये हमारा जो पार्ट वन था, पार्ट वन में हमने वैसे सारे क्वेश्चंस किए जो सिंगल करेक्ट ऑप्शंस वाले थे। तो पार्ट टू में अब हम लोग करेंगे मल्टीपल करेक्ट क्वेश्चंस, पैराग्राफ वाले क्वेश्चंस और न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चंस, ताकि आपका पूरा एडवांस का प्रैक्टिस कवर हो। तो इस पार्ट के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग एमसीक्यू, न्यूमेरिकल्स और पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट देखना बिल्कुल मत भूलना और इस पूरे वीडियो को आप लाइक और सब्सक्राइब चैनल को जरूर कर लीजिए, क्योंकि ऐसे बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स एंड फिगर्स हम लोग पूरे जेई सिलेबस में देखते रहेंगे और ऐसी बहुत सारी बारीकियां देखेंगे जो आपके रिजल्ट में जमीन आसमान का फर्क ला सकती हैं, ठीक है। अगर ये क्वेश्चंस आपको अच्छे लगें तो आप इस पे कमेंट जरूर करिए, ठीक है, क्योंकि आपके कमेंट क्या होते हैं मेरे लिए बहुत ही मोटिवेटिंग फैक्टर्स होते हैं और उसी कमेंट्स के बल पे मैं फिर से अपने आप को एनर्जाइज करके और आपके लिए वीडियो बनाता रहता हूं, ठीक है। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट बिल्कुल भी देखना मत भूलना, ठीक है। All right, all the best, keep studying.